Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं इस वीडियो से आपके सामने लेकर आ रही है एक होममेड साबुन। वो भी एक ख़ास साबुन है। उसका कारण मैं बताती हूँ। क्योंकि एक कॉमन प्रॉब्लम हो गया, स्किन प्रॉब्लम हो गया पिगमेंटेशन। पिगमेंटेशन का कारण कई बार अपन ज़्यादा टाइम धूप में रहने से हो सकता है, नहीं तो हार्मोनल चेंजेस से हो सकता है, आ, खाना खान पीने में जो चेंज हो गया उससे हो सकता है, आ, नहीं तो फिर जो कॉस्मेटिक्स होता है उसका अधिक उपयोग से ये, ये काफ़ी कुछ कारण हो सकता है। और इसके अलावा जैसे जैसे अपनी एज बढ़ जाती है अपनी स्किन में रिंकल्स वगैरह आने लग जाती है, एजिंग जो दिखाने लग जाती है। उसका मेन एक कारण है कि अपने शरीर में जो collagen प्रोडक्शन होता है एक तो कम हो जाती है, नहीं तो धीरे धीरे बंद हो जाती है। उसके वजह से जो अपने जो स्किन का जो यूथफुल लुक है धीरे धीरे चले जाती है। तो ये जो collagen को प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए vitamin C बहुत अच्छी चीज़ होती है। और लकली अपने पास vitamin C रिच बहुत ज़्यादा फ्रूट्स है। नींबू है, मौसम्बी है, orange है और उसके अलावा जैसे ग्रेप जैसे फ्रूट्स भी बहुत ज़्यादा अपनी अपन को मिल जाता है। तो ये सब इसमें vitamin C इतनी ज़्यादा है ताकि वो आ, हम स्किन में लगाने से उस collagen प्रोडक्शन को बढ़ा सकते हैं। पर आ, कुछ चीज़ इसमें ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। आ, जैसे जो भी citrus fruits रहता है उसको डायरेक्ट स्किन में नहीं लगाना चाहिए। डायरेक्ट स्किन में नहीं लगाना चाहिए मतलब हाई कंसंट्रेशन में इसको नहीं लगाना चाहिए, किसी और चीज़ के साथ मिला के लगाना चाहिए, नहीं तो इससे स्किन इरिटेशन होने की चांसेस होती है। तो ये सब चीज़ का रेगुलर यूज़ करने से अपनी स्किन में काफ़ी फ़र्क भी आ सकता है। तो डाइल्यूट कंडीशन में रेगुलर यूज़ करना है। ये दो चीज़ अगर मन में रखेगा तो सबसे अच्छा उपाय है साबुन। तो साबुन बनाएंगे आज अपन। आज मैं साबुन जो बनाने वाली है वो नींबू से बनाने वाली है। नींबू मतलब lemon, lemon lemon के पील, उसका जो छिलका से मैं बनाने बनाने वाली है। इधर दो नींबू लिया है, इसको आप पहले पानी में अच्छे से धोकर टॉवल से पोंछ लीजिए। उसके बाद एक चाकू के सहारे से आप इसका आ, स्किन आ, पील निकाल दीजिए। साबुन बनाने के लिए हमको पील चाहिए रहेगा आ, और इसको एक मिक्सर के जार में डाल दीजिए। इसके साथ दो चम्मच glycerine डाल दीजिए और जो आ, जो पील ऑफ करके रखा है नींबू, एक नींबू का रस भी इस, इसके साथ मिक्स कर दीजिए। ये तीनों कंटेंट को अभी मिक्सर के जार में डाल के अच्छे से पीसना है। जो पीस के मिलेगा जो कंटेंट को एक चन्नी की चन्नी से स्ट्रेन कर दीजिए।
अभी हमको सोप बनाने का लिक्विड मिल चुका है। अभी इस साबुन बनाने के लिए हमको नेक्स्ट कंटेंट जो चाहिए वो है soap base. मैंने इधर करीब सौ ग्राम soap base लिया है। पहले soap base को छोटा छोटा टुकड़ा कर दीजिए। उसके बाद उसको एक बर्तन में रखे डबल बॉइलिंग मेथड से मेल्ट कर दीजिए। ये अच्छे से मेल्ट होने के बाद उसमें अपना जो कंटेंट है, जो बना के रखे हुए कंटेंट है, वो इसमें मिक्स कर दीजिए। मिक्स करते वक्त उसको चम्मच से अच्छे से हिलाना चाहिए। उसके बाद जो भी मोल्ड रहेगा उसमें आप थोड़ा नारियल का तेल नहीं तो आलमंड ऑयल थोड़ा सा लगा के उसमें जो सोप का जो मिक्स है उसमें डाल दीजिए। इसको करीब चार से पाँच घंटे नॉर्मल टेम्परेचर में रख दीजिए, नहीं तो रेफ्रिजरेटर में भी रख सकते हैं। वो रेफ्रिजरेटर में रखने से जल्दी इसका सोप बन सकता है। जैसे साबुन सेट होने के बाद आप मोल्ड से इस साबुन को निकाल दीजिए। देखो कितना खूबसूरत साबुन है। मैंने इसमें कोई भी कलर कुछ भी नहीं डाल दिया है और जो भी इसका जो पीला कलर दिख रहा है वो नींबू का ही कलर दिख रहा है। इतनी ट्रांसपेरेंट सोप है और मैंने इसको यूज़ भी करके देखा है, बहुत अच्छा है और स्किन को थोड़ा ब्राइटन भी कर देती है। तो आप बिल्कुल इस सोप को घर पे बना दीजिए और ये सोप बनाना बहुत आसान है और बनाकर उसका जो रिज़ल्ट और उसका फीडबैक मुझे बता दीजिए। आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और मेरे चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो डालेंगे जल्द जल्द से जल्द आप देख पाए। फिर से मिलने तक बाय बाय।